एक स्टूडियो तोड़ दिए जाने पर Kangana Ranaut का दर्द दिखाने वाला मीडिया अड़तालीस हजार गरीबों की झुग्गियाँ तोड़ने के फैसले को खबर ही नहीं समझता है। झुग्गियों में रहने वाले लोग गरीब हैं, दलित हैं, पिछड़े और पसमानदा हैं, इसलिए ये सिस्टम उन्हें इंसान तो क्या जानवर भी नहीं समझता है। आम आदमी भी कितना सेलेक्टिव हो चुका है। रिया और सुशांत के जस्टिस की बात करता है, रनौत और राउत के विवाद में कूद पड़ता है, मगर मेहनत कश गरीबों पर चर्चा तक नहीं करता है। यानी लोकतंत्र के स्तंभ होने का दावा करने वाली संस्थाओं के साथ-साथ जब आम आदमी के विवेक पर जंग लग जाती है, तभी देश का लोकतंत्र मरता है। और मरते हुए ऐसे लोकतंत्र में मकड़ जाल सिस्टम यानी उलझाऊ तंत्र में कुछ न्याय संगत लिखने से, कुछ तर्क संगत बोलने से एक पत्रकार भी डरता है, हर समझदार ही डरता है। नमस्कार, मैं Samar Raj, Bolta Hindustan में आपका स्वागत है। मीडिया सुशांत सिंह राजपूत के परिवार का दर्द दिखाता है और लोगों की आंखों में आंसू आ जाते हैं। एंकर रिपोर्टर रिया चक्रवर्ती का मीडिया ट्रायल करते हैं और तमाम लोगों के मन में गुस्सा आ जाता है। जातिवादी Kangana Ranaut अचानक वंशवाद की विरोधी हो जाती हैं और तमाम लोग क्रांतिकारी बन जाते हैं। इसी बीच बयान वीर संजय राउत कंगना को मज़ा चखा देते हैं। इसमें भी खुशी में लोग गदगद हो जाते हैं। भले ही कोरोना के मामले रोजाना एक लाख को पार कर रहे हों, देश की जीडीपी विकास दर 24% निगेटिव में चली जाती है, मगर आप इसे संयोग मान लेते हैं। दो करोड़ दस लाख सैलरीड लोगों की नौकरियां चली जाती हैं और आप इसे आम मान लेते हैं। सरकारी और दरबारी ताली थाली के जवाब में बेरोजगारों द्वारा ताली थाली बजवा लेते हैं। मीडिया स्पॉन्सर्ड नकली दिवाली के जवाब में प्रोटेस्टर्स भी दिवाली मना लेते हैं। मतलब तमाशा और सर्कस के इस शोर में खुद को तमाशेबाज बना लेते हैं। न्याय दिलाना तो दूर की बात है, मजलूमों के पक्ष में आवाज़ उठाना भी भूल जाते हैं। अड़तालीस हज़ार झुग्गियां टूटने के बाद ये मेहनत का श्लोक कहाँ रहेंगे, बस ऐसे ही ज़रूरी सवाल उठाना भूल जाते हैं। स्टूडियो के गम में बैठी Kangana Ranaut अब अयोध्या और कश्मीर पर फिल्म कैसे बनाएंगी, इस बात की चिंता है तो कीजिए, मगर झुग्गी टूटने के गम में बैठी कोई विजेता राजभर अपनी पीएचडी की थीसिस कैसे लिख पाएंगी, इसकी भी तो चिंता होनी चाहिए। भूखे प्यासे बेघर हजारों बच्चे अब पढ़ाई कैसे कर पाएंगे, उनके भी फ्यूचर की चिंता होनी चाहिए। अड़तालीस हज़ार झुग्गियों में लाखों जिंदगियां रहती हैं, उनका क्या होगा, इस पर भी तो चर्चा होनी चाहिए। जहां झुग्गी वहीं मकान का नारा देकर वोट लेने वाले नेता चुप क्यों हैं, इनकी भी तो जवाबदेही तय होनी चाहिए। सरकार और मीडिया जब सर्कस ही चला रहे हैं तो सर्कस देखिए, मगर तमाशबीन दर्शक बराबर भी मन में संवेदना तो बची होनी चाहिए। बेघरों बेसहारों के साथ-साथ बेरोजगारों की दशा पर भी डिबेट होनी चाहिए। पता है चाहिए कि नैतिकता वाली ये अपील आज बहुतों को भारी लग रही है, मगर यकीन मानिए बेरोजगारी, जीडीपी और गरीबी की बात करना पत्रकार के तौर पर हमें हमारी जिम्मेदारी लग रही है।